नमस्कार दोस्तों, Examophobia यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी विद्यार्थियों को मालूम है कि हम लोग U P P C S prelims दो हज़ार इक्कीस को मद्देनजर रखते हुए एक I L P programme चला रहे हैं, जिसके आज आठवें सेशन में हम लोग चर्चा करेंगे। इस प्रोग्राम में हम लोग पैंतालीस सौ प्लस एम सी क्यू पे चर्चा करने वाले हैं और ये पचहत्तर डेज़ का प्रोग्राम है, जिसके तहत आप सभी लोगों को कॉन्सेप्ट क्लासेस मिलेंगी, साथ ही करंट अफेयर्स मिलेंगे, साथ ही टेस्ट सीरीज़ मिलेंगे। आज के सेशन में हम लोग तीस प्लस एम सी क्यू पे चर्चा करेंगे और आज का हम लोगों ने टॉपिक उठाया है इकोनॉमी और करंट अफेयर। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर पहले से। क्वेश्चन नंबर पहला है, भारतीय रिजर्व बैंक ने पेमेंट बैंक में एक व्यक्तिगत ग्राहक के लिए डिपॉजिट सीमा बढ़ाकर कितना कर दिया है? ए ऑप्शन में एक लाख रुपए, बी ऑप्शन में दो लाख रुपए, सी ऑप्शन में ढाई लाख रुपए, डी ऑप्शन में तीन लाख रुपए। तो इसका करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन, दो लाख रुपए कर दिया है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। भारतीय रिजर्व बैंक ने भुगतान बैंकों में एक कस्टमर द्वारा मैक्सिमम राशि रखे जाने की लिमिट एक लाख रुपए से बढ़ाकर दो लाख रुपए कर दी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, भारत में double mutant covid nineteen virus का एक औपचारिक वैज्ञानिक वर्गीकरण क्या है? जो अभी नया वायरस फैला है भारत में, उसका वैज्ञानिक वर्गीकरण क्या है? तो इसका सही जवाब है बी डॉट वन डॉट छः सौ सत्रह है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा, किस केंद्रीय मंत्रालय ने सार्थक पहल की शुरुआत की है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन, शिक्षा मंत्रालय ने इसकी शुरुआत की है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के लक्ष्यों एवं उद्देश्यों के अनुसरण में और राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेशों को इस कार्य में सहायता करने हेतु ये योजना शुरू की गई है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य प्राथमिक और माध्यमिक स्तर पर छात्रों का सर्वांगीण विकास करना है। अगला है क्वेश्चन नंबर चौथा, अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में कौन सा भारतीय पोत मॉरिशस की नौसेना के साथ संयुक्त हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण करने के लिए मॉरिशस में तैनात किया गया था? तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी ऑप्शन, I N S सर्वेक्षक तैनात किया गया था। सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होगा। आगे बढ़े तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांचवा, हाल ही में चर्चा में रहा ज्ञानवापी मस्जिद किस शहर में स्थित है? तो ये मस्जिद कहाँ स्थित है? इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, वाराणसी में स्थित है। अभी हाल ही में वाराणसी की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने ए एस I को आदेश दिया है कि इसका सर्वेक्षण करे इस मस्जिद का, कि इसके नीचे हकीकत में मंदिर था या नहीं था, इसलिए ये ज्ञानवापी मस्जिद चर्चा में है। अगला है क्वेश्चन नंबर छठवां, किस देश ने टोक्यो ओलंपिक दो हज़ार इक्कीस में भाग नहीं लेने का फैसला किया है?
तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, उत्तर कोरिया ने यह निर्णय लिया है। उत्तर कोरिया ने यह निर्णय लिया है कि फैलते कोविड नाइन्टीन के कारण वो टोक्यो ओलंपिक दो हज़ार इक्कीस में सम्मिलित नहीं होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर सातवां, किस एथलीट को छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो सातवें का सही जवाब क्या होगा? तो सातवें का सही जवाब होगा डी ऑप्शन, दुती चंद को सम्मानित किया गया है। भारत की महिला धाविका और जकार्ता एशियाई खेलों में सौ तथा दो सौ मीटर में रजत पदक जीतने वाली दुती चंद को छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठवां, नेत्रा कुमनन नेत्रा कुमनन जो हाल ही में चर्चा में थी, किस खेल प्रतिस्पर्धा से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, सेलिंग से संबंधित है, यानी नौकायान से संबंधित है। नेत्रा कुमनन ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला नौका चालक बन गई हैं। नेत्रा ने ओमान में खेली जा रही एशियाई क्वालिफायर की लेजर रेडियल स्पर्धा में टॉप पोजीशन हासिल कर ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है। अगला है क्वेश्चन नंबर नौवां, अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस व्हाइट गुड्स के लिए उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी है? तो नौवें का यहाँ पे सही जवाब है एयर कंडीशनर और एल ई डी लाइट्स के लिए मंजूरी दी है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में व्हाइट गुड्स जैसे एयर कंडीशनर और एल ई डी लाइट्स के लिए उत्पादन लिंक्ड योजना को मंजूरी दी है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य भारत में विनिर्माण को विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाना है। इस योजना के लिए आवंटित बजट छह हज़ार दो सौ अड़तीस करोड़ रुपए रखा गया है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर दसवां, किस संस्था ने लैब ऑन व्हील्स लॉन्च किया है? तो आपको बताना है किस संस्था ने लैब ऑन व्हील्स लॉन्च किया है। तो इसका सही जवाब है B option, Delhi technological university ने इसको लॉन्च किया है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। अब आगे से ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन से इकोनॉमी का सेक्शन स्टार्ट होता है। तो अब देखेंगे इकोनॉमी से संबंधित क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है पिछले पाँच वर्षों में सकल घरेलू उत्पाद में लगातार वृद्धि हुई है। और दूसरा कथन कहता है पिछले पाँच वर्षों में प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि लगातार बढ़ी है। तो बताइए इसमें कौन सा कथन सही होगा? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन। पहला कथन सत्य है कि पिछले पाँच वर्षों में जी डी पी की वृद्धि दर में उतार चढ़ाव आया है, जबकि यह कभी भी नकारात्मक नहीं रही है। पिछले पाँच वर्षों में सकल घरेलू उत्पाद में लगातार वृद्धि दर्ज की गई है। ये दो हज़ार उन्नीस बीस के परिप्रेक्ष्य में बताया जा रहा है क्वेश्चन। और दो हज़ार सोलह सत्रह में प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि दर और दो हज़ार सोलह सत्रह में प्रति व्यक्ति आय की दर दो हज़ार सत्रह अठारह में नौ पॉइंट तीन प्रतिशत से घटकर आठ पॉइंट छः प्रतिशत हो गई। यह अठारह उन्नीस में बढ़कर दस प्रतिशत हो गई।
तो यहाँ पर पहला कथन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारहवां, निम्नलिखित में से कौन मानव पूंजी में संवृद्धि कर सकता है? पहला ऑप्शन है शिक्षा में निवेश, दूसरा है नौकरी में प्रशिक्षण, तीसरा है प्रवास यानी माइग्रेशन। तो इसका सही जवाब क्या होगा कि जो है तीनों ही मानव पूंजी में समृद्धि कर सकते हैं, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। कैसे कर सकते हैं? शिक्षा में निवेश बेहतर कौशल की ओर ले जाता है तथा इस प्रकार मानव पूंजी निर्माण में जुट जाता है। और दूसरा है नौकरी में प्रशिक्षण भी बेहतर कौशल की ओर ले जाता है तथा इस प्रकार मानव पूंजी निर्माण में जुट जाता है। और तीसरा है लोगों का प्रवासन भी मानव पूंजी निर्माण जोड़ता है, क्योंकि यह एक व्यक्ति के निष्क्रिय और अविकसित कौशल के उपयोग की सुविधा प्रदान करता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत में सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी जी एन पी क्या है? तो बताइए क्या है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? देश के केवल निवासी और अनिवासी नागरिकों की आय को ही जी एन पी कहते हैं और ए ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से किसे अंतिम उत्पाद माना जाता है? ए ऑप्शन में एक डॉक्टर की सेवाएं, दूसरे ऑप्शन में ग्राहकों की सेवा के लिए एक रेस्तरां द्वारा खरीदी गई सब्जियां, तीसरे ऑप्शन में एक कंपनी द्वारा निवेश के रूप में खरीदी गई मशीन। तो बताइए इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? एक डॉक्टर की सेवाएं अंतिम उत्पाद है, एक कंपनी द्वारा निवेश के रूप में खरीदी गई मशीन। इस प्रकार से यहाँ पे बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ग्राहकों की सेवा के लिए एक रेस्तरां द्वारा खरीदी गई सब्जियाँ, तो सब्जियाँ खरीदी गई हैं, उसके बाद उसको बनाया जाएगा, सेल किया जाएगा और फिर उससे मनी आएगी, ठीक है। तो ये जो है गलत गलत कथन है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत में राष्ट्रीय आय एक शब्द है जिसका प्रयोग किया जाता है, किसके परिप्रेक्ष्य में किया जाता है? तो ये बताना है आपको। तो यहाँ पर पांचवें का सही जवाब होगा बाजार लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद के लिए किया जाता है। इस प्रकार से यहाँ पे ए ऑप्शन सही जवाब होगा, क्योंकि पहले राष्ट्रीय आय शब्द का प्रयोग कारक लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद के लिए किया जाता था। जनवरी दो हज़ार पंद्रह में सी एस ओ ने बाजार मूल्य पर इसकी गणना करने के लिए स्विच किया है, यानी N N P equal to G N P minus depreciation. आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह।
रियल और नॉमिनल जी डी पी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, आधार वर्ष में वस्तुओं एवं सेवाओं की कीमत का उपयोग करके वास्तविक जी डी पी की गणना की जाती है। और दूसरा कथन है, नाममात्र जी डी पी की गणना यानी नॉमिनल जी डी पी की गणना उस विशेष वर्ष में वस्तुओं एवं सेवाओं की कीमत का उपयोग करके की जाती है। तो बताना है कौन सा कथन सत्य है। वास्तविक जी डी पी स्थिर मूल्य पर राष्ट्रीय आय होती है। इस प्रकार से पहला कथन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। और दूसरा है नाममात्र जी डी पी यानी बात करें नॉमिनल जी डी पी की मौजूदा कीमत पर राष्ट्रीय आय है, ये भी सही है। तो इस प्रकार से सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह है। निम्नलिखित गतिविधियों में कौन एक अर्थव्यवस्था में द्वितीय क्षेत्र का गठन करती है? पहले ऑप्शन में है माइनिंग, दूसरे में है कंस्ट्रक्शन, तीसरे में है मैन्युफैक्चरिंग। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? द्वितीय क्षेत्र के बारे में पूछा है तो बताइए सेकेंडरी सेक्टर में क्या आता है? विनिर्माण आता है, निर्माण आता है, कंस्ट्रक्शन आता है। इस प्रकार से यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। जबकि खनन की बात करें तो ये जो है प्राइमरी सेक्टर का है। प्राइमरी सेक्टर में क्या आता है? कृषि, खनन, वानिकी, चराई, शिकार करना, मछली पकड़ना और उत्खनन करना आता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। मानव विकास सूचकांक के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, यह संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा तैयार एक सूचकांक है। और दूसरा है, मूल आयाम लंबा एवं स्वस्थ जीवन, शिक्षा तथा जीवन जीने का एक सब स्तर है। तो बताइए कौन से कथन सत्य है, कूट के माध्यम से बताना है। तो पहला कथन तो सत्य है कि यह संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा तैयार एक सूचकांक है और मूल आयाम लंबा और स्वस्थ जीवन, शिक्षा तथा जीवन जीने का एक सब स्तर है, ये भी कथन सत्य है। इस प्रकार से सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की। वह वस्तु जिसकी कीमत बढ़ाने पर मांग बढ़ जाती है क्योंकि उसकी विशेष प्रकृति तथा पद स्थिति के प्रतीक के रूप में मानी जाती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? वेवलेन वस्तुएं जिसकी कीमत बढ़ाने पर उसकी मांग बढ़ जाती है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर बीस। भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, पिछले पाँच वर्षों में भारत के सकल मूल्य वर्धित में सेवा क्षेत्र का हिस्सा लगातार बढ़ा है। वहीं दूसरा कथन है, पिछले पाँच वर्षों में भारत के सकल मूल्य वर्धित में प्राथमिक क्षेत्र का हिस्सा लगातार घटा है।
तो बात करें पहले कथन की, तो पहला कथन तो सत्य है कि सेवा क्षेत्र का हिस्सा लगातार बढ़ा है। और जो है बात करें दूसरे कथन की कि प्राथमिक क्षेत्र का हिस्सा लगातार घटा है, तो जो है वित्त वर्ष पंद्रह सोलह में प्राथमिक क्षेत्र का हिस्सा सत्रह पॉइंट सात प्रतिशत था। वित्त वर्ष में वित्त वर्ष सोलह सत्रह में ये बढ़कर सत्रह पॉइंट नौ प्रतिशत हो गया। फिर सत्रह अठारह में ये जो है घटकर सत्रह पॉइंट एक प्रतिशत हो गया और इस प्रकार लगातार गिरावट नहीं आई है। वित्त वर्ष अठारह उन्नीस की बात करें तो ये बढ़कर कितना हो गया, अठारह पॉइंट सत्तावन प्रतिशत हो गया। इस प्रकार से ये कथन गलत है, तो सही जवाब हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीस, अगर स्वचालन शुरू करने के कारण कुछ मैनुअल मजदूरों को कंपनी से निकाल दिया जाता है तो वे किस तरह की बेरोजगारी का सामना करते हैं? तो यहाँ पे सही जवाब होगा बी ऑप्शन, संरचनात्मक बेरोजगारी का सामना करेंगे वे। बी ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है। बेरोजगारी और उपलब्ध नौकरियों के बीच कौशल के एक असंतुलन के कारण संरचनात्मक बेरोजगारी होती है। संरचनात्मक बेरोजगारी आमतौर पर तकनीकी परिवर्तन के कारण होती है। जब कई तकनीकों को प्रस्तुत किया जाता है तो कुछ नौकरियों और कौशल की मशीनों द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है, एक प्रक्रिया जिसे स्वचालन कहा जा सकता है। आगे बढ़े तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस, प्रधानमंत्री युवा योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, इसका उद्देश्य युवा में उद्यमशीलता को बढ़ावा देने के लिए एक सक्षम पारिस्थितिकी तंत्र बनाना है। और दूसरा कथन है, इसे युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका केवल पहला ही ऑप्शन सही है कि इसका उद्देश्य युवा में उद्यमशीलता को बढ़ावा देने के लिए एक सक्षम पारिस्थितिकी तंत्र बनाना है, जबकि दूसरा गलत है, इसे कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है। इस प्रकार से ए ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्नलिखित वस्तुओं पर विचार करें। पहला है चारागाह भूमि, दूसरा है स्ट्रीट लाइट, तीसरा है पुलिस की सेवाएं। उपरोक्त वस्तुओं को प्रदान करने के लिए किसकी औसत लागत शून्य होगी? किसकी औसत लागत शून्य होगी? तो यहाँ पर चारागाह भूमि की औसत लागत शून्य होगी, बाकी औसत लागत शून्य नहीं है, उपभोग में प्रतिबंधता मौजूद नहीं है। और औसत लागत अगले में भी शून्य नहीं होगी पुलिस की सेवा में, क्योंकि उपभोग में प्रतिद्वंदता मौजूद नहीं है। इस प्रकार से ये गलत, ये गलत, पहला ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़े देखते क्वेश्चन नंबर चौबीस, कृषि जनगणना दो हज़ार पंद्रह सोलह के आंकड़ों से पता चलता है कि पहला कथन है यानी ऑपरेशनल होल्डिंग के औसत आकार में गिरावट आई है, और दूसरा कथन है महिला परिचालन यानी वुमेन होल्डिंग धारकों का प्रतिशत शेयर बढ़ा है। तो यहाँ पर बताना है कि कौन सा कथन सत्य है। तो यहाँ पर तो दोनों ही कथन सत्य हैं, पहला दूसरा दोनों ही सही है। प्रोविजनल डाटा के अनुसार दो हज़ार दस ग्यारह में दो हज़ार दस ग्यारह में एक पॉइंट एक पाँच हेक्टेयर की तुलना में दो हज़ार पंद्रह सोलह में जो है ऑपरेटिंग होल्डिंग का आकार घटकर कितना रह गया, एक पॉइंट ज़ीरो आठ प्रतिशत रह गया। इस प्रकार से गिरावट आई है। तो ये पहला कथन सत्य है। अब बात करते हैं महिला परिचालन की। तो जनगणना में यह भी पाया गया कि दो हज़ार दस ग्यारह में महिला परिचालकों की प्रतिशत हिस्सेदारी बारह पॉइंट उन्यासी प्रतिशत से बढ़कर दो हज़ार पंद्रह सोलह में तेरह पॉइंट सत्तासी प्रतिशत हो गई, यानी बढ़ोतरी हुई है। तो दोनों ही कथन सत्य हैं। अगला क्वेश्चन नंबर पच्चीस, गरीबी उन्मूलन के लिए सरकार ने निम्नलिखित में से कौन से कदम उठाए हैं? पहला कथन है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम, दूसरा है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, तीसरा है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम। तो यहाँ पर बताना है कि कौन सा कूट सही है। तो यहाँ पर तीनों ही कथन सत्य हैं, डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, भारत में किस प्रकार की कर प्रणाली अपनाई गई है? भारत में किस प्रकार की कर प्रणाली अपनाई गई है? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन प्रोग्रेसिव टैक्स प्रणाली अपनाई गई है। ए ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। प्रोग्रेसिव टैक्सेशन क्या होता है? एक प्रगतिशील कर एक ऐसा कर होता है जो उच्च आय वाले लोगों की तुलना में कम आय वाले लोगों पर कम कर की दर से लगाया जाता है। भारत इस प्रणाली का अनुसरण करता है, इसलिए भारत में प्रोग्रेसिव टैक्सेशन है। अगला है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, आर्थिक वृद्धि एवं विकास के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। वृद्धि मात्रात्मक है जबकि विकास गुणात्मक है। और दूसरा कथन है विकास के लिए आर्थिक समृद्धि आवश्यक है। तो बताइए इस कथन में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर दोनों ही कथन सत्य हैं, सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। अगला है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है वास्तविक जी डी पी की गणना मुद्रास्फीति को ध्यान में रखकर की जाती है जबकि नाममात्र जी डी पी की नहीं। और दूसरा कथन है नाममात्र जी डी पी वास्तविक जी डी पी की तुलना में अक्सर अधिक होती है। और तीसरा कथन है भारत में जी डी पी की गणना केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा की जाती है।
तो यहाँ पर तीनों ही कथन सत्य हैं, इस प्रकार से डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर उनतीस, प्रधानमंत्री श्रम योगी मान धन योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है इसे श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया, और दूसरा है असंगठित क्षेत्र का कोई भी श्रमिक योजना में नामांकन कर सकता है। तो यहाँ पर दोनों ही कथन सत्य हैं इस योजना से संबंधित, तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस और आज की सेशन का अंतिम क्वेश्चन, मेकांग गंगा सहयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह भारत और चार आसियान देशों द्वारा एक पहल है, और दूसरा है पहल का उद्देश्य पर्यटन, संस्कृति, शिक्षा, साथ ही परिवहन और संचार में सदस्यों के बीच सहयोग प्राप्त करना है। तो बताइए कौन सा कथन सत्य है। तो यहाँ पर मेकांग गंगा सहयोग छह देशों द्वारा संचालित एक पहल है, ना कि चार देशों द्वारा। इसमें छह देश कौन कौन से हैं? भारत और अन्य पांच आसियान देश Cambodia, Laos, P D R, Myanmar, Thailand और वियतनाम इसमें सम्मिलित हैं, जबकि दूसरा कथन सत्य है। इस प्रकार से बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। इसी के साथ ही I L P programme का आठवां सेशन यहाँ पे कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए good bye. Thank you for watching Examophobia YouTube channel.
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।